फ्रेंड्स, आप में से बहुत सारे लोगों का मेरे पास क्वेश्चन आया है। सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो ये था कि जो flipkart में मैं ऑर्डर कर रहा हूँ वो एक्सेप्ट नहीं हो रहा है, not deliverable बोल रहा है, ऐसा क्यों बोल रहा है और कैसे हम इसे ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले अपन देख लेते हैं। देखिए ये है लाइट, और मैं आपको बता दूं मेरे दो घर हैं। सपोज़ कीजिए दो घर हैं, मेरा एक घर है रायपुर में, रायपुर एक रेड जोन में आता है और भिलाई जो है Orange zone में आता है। Orange zone में आप कोई भी प्रोडक्ट मंगा सकते हो, ठीक है। तो ये जो आपको देखने को मिल रहा है ये क्या बोल रहा है, वही बोल रहा है रेड जोन को आप नहीं एक्सेस कर पाएंगे, ये प्रोडक्ट को नहीं ले पाएंगे, ठीक है। तो ये जो प्रोडक्ट है मैं इसको ले सकता हूँ, इसको मैं क्लिक कर देता हूँ तो ये जो प्रोडक्ट है वो मेरे घर में आ जाएगा। मैं बाय now में क्लिक कर देता हूँ। देखिए दो घर है, मैं इसको सेलेक्ट करूँगा तो नहीं आएगा, इसको सेलेक्ट करूँगा तो ही आएगा। सपोज़ कीजिए कि आप बोल रहे थे कि नहीं हो रहा है, तो वो भी देख लेते हैं क्या प्रोडक्ट आ, मैं सोचूं क्या प्रोडक्ट मंगाना है, तो ये बोल रहा है not deliverable. ऐसा इसलिए बोल रहा है क्योंकि मैंने जो घर है उसको सेलेक्ट किया रायपुर में, रायपुर रेड जोन में है, रेड जोन में कोई भी जो non essential प्रोडक्ट है वो नहीं आएगा। देखिए ये बोल रहा है, मैं बाय now में क्लिक कर देता हूँ, ठीक है, ये नहीं आएगा, नहीं आएगा, ठीक है। ऐसा इसलिए क्योंकि non essential प्रोडक्ट होते हैं। अब मैं इसमें क्या करता हूँ, पोको एक्स टू सर्च करता हूँ, पोको, पोको एक्स टू, जैसे मैंने यहाँ सर्च किया, सॉरी, तो ये आ गया रेडमी नोट 8, ठीक है। तो मैं इसको परचेस करने की कोशिश करता हूँ। ये क्या बोल रहा है, आउट ऑफ स्टॉक, ये नहीं है, ये नहीं है बोल रहा है। तो क्या करते हैं, ये अवेलेबल नहीं है बोल रहा है, तो जो नहीं है वो नहीं है। मैं Poco X two, Poco X two mobile, Poco search करता हूँ। पोको को सर्च करने के बाद ये देखिए आपको ऊपर में जो है ये वाला not deliverable बोल रहा है, ये नहीं डिलीवर होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ठीक है। तो इसको कैसे करते हैं, इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, क्लिक करते हैं बाय now में, बाय now का ऑप्शन ही नहीं आ रहा है, ठीक है। तो ये चेंज कर देते हैं, ठीक है, उसका जो आर्ट डेटा है वो चेंज हो गया। अब पोको एक्स टू में मैं जाता हूँ, क्लिक करता हूँ। जैसे मैं यहाँ क्लिक करूँगा तो ये जो है बाय now का ऑप्शन आ जाएगा और ये आ चुका। मैं इसको स्किप कर देता हूँ। स्किप करने के बाद थोड़ा वेट लेगा, ये आपको पूरा डिटेल देगा कि ये आपको मैं जानकारी के लिए बता दूँ, जो स्मार्टफोन होता है वो नॉन एसेंशियल प्रोडक्ट होता है। और ये देखिए, ये मेरे दो घर है। सबसे पहला जो रायपुर में है, रायपुर रेड एरिया में आता है, यहाँ कोई प्रोडक्ट non essential नहीं मंगा सकता। भिलाई जो है वहाँ मंगा सकता हूँ। तो ये कंटिन्यू किया, ये पेमेंट मेथड स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो आप देख सकते हैं। इसके अलावा मैं बैक करता हूँ। अब मैं यहाँ आपके लिए और कोई प्रोडक्ट सर्च कर देते हैं, रेडमी नोट, सॉरी Note eight pro eight G B RAM, ये सर्च करते हैं तो ये फ़ोन है, ठीक है। स्मार्टफोन जो है नॉन एसेंशियल प्रोडक्ट है, बाय नाउ में क्लिक करता हूँ, ये भी ऑर्डर हो जाएगा। आपको क्या करना है सिंपली, अगर इसके बाद भी नहीं होता तो आपको एप्लीकेशन को अपडेट करना है। अपडेट के साथ क्या होता है, कोई भी बग होता है, कोई भी प्रॉब्लम होता है, वो अपडेट के साथ सॉर्ट आउट हो जाता है। अगर देखिए ये भिलाई में अगर मैं इसको चेंज कर देता हूँ, ठीक है, मैं इसको चेंज कर देता हूँ, रायपुर कर देता हूँ, क्योंकि ये रेड जोन में है तो ये नहीं होगा। क्या लिखा है, जो आपका आइटम है, सॉरी आपका जो आइटम है वो डिलीवर नहीं होगा रायपुर में, क्योंकि वो जो गवर्नमेंट का जो रूल एंड रेगुलेशन है, देखिए मैं ट्राई करने की कोशिश करता हूँ, नहीं होगा। अगर मैं इसको भिलाई कर देता हूँ, सॉरी भिलाई कर देता हूँ, तो ये जो है डिलीवर हो जाएगा। देख सकते हैं, कंटिन्यू में क्लिक करूँगा, पेमेंट मेथड आ जाएगा। और पेमेंट मेथड आने के बाद, पेमेंट मेथड आने के बाद आप कोई भी, बहुत सारे लोग बोल रहे थे कैश ऑन डिलीवरी नहीं हो रहा है, स्टार्टिंग में पे ऑन डिलीवरी हो रहा था, अब कैश ऑन डिलीवरी भी हो रहा है। तो यहाँ जो है कोड आ रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका घर जो है रेड जोन में है तो आप एसेंशियल प्रोडक्ट ही मंगा सकते हैं, नॉन एसेंशियल प्रोडक्ट आप नहीं मंगा सकते। अगर ग्रीन जोन में है तो आप मंगा सकते हैं। आपको ऐप को अपडेट करना पड़ेगा या फिर आपको जो पिन है उसको फिर से रीस्टार्ट करना पड़ेगा, पिन को आपको फिर से डालना पड़ेगा, जिससे क्या होगा उसका जो ऑटो अपडेट है वो फीचर इनेबल हो जाएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा आप मुझे बता सकते हैं। अगर आप चैनल में पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। I hope you like this video. Thank you.